वस्ति के जानते हैं कि आज से टैली की क्लास स्टाट हो रही है इतने साथ साथ MSXS के क्लास on demand भी लूँगा लेकिन अफिल हर टैली की क्लास साथ से चलेगी डेगुलर से लिगी जैसे आपको confusion धहां होती है टैली अगर आप बिगिनर हैं तो आपको यह लगता है कि टैली आप अभ्यास करते हो तो टैली आपको समझ में आ जाएगी लेकिन यह आपके सीखने के स्पीड पर डिपेंड करता है कितीनी तेजी से सीखते हैं ठीक है तो आज से जो क्लास स्टाट हो रही है उसको धीरे-धीरे करके मैं चलूँगा और डेली एक गंटे की क्लास लोगा तो लगभग मुझे लगता है कि 15-20 दिन या एक महिना मैक्सिमम इतने मैं पूरी टैली को खतम करूँगा और जहां भी दिक्कत आती है इतने नाथ से मुझे बताईए कि क्या दिक्कत है आपको ठीक है तो सारी दिक्कत को दूर करने की कोशिश करूँगा और सारी चीजे स समझा होगा इसके लगए स्कूल सर्वर की आपके चलतर के क्लासे चलेंगी तो अगर आप अगर आपको जूड़ना है तो चैवल को खाली सब्सक्राइब कीजिए और सीधा जूड़िए कब डेबिट करना है यह सारी बाते प्लियर होती रहेंगी ठीक है अगर आपको प्राने वाले स्टाइल में और आ आप झाल में आए और टैयली को कैसे सीखना है कैसे समझना है यह सारी पाते आज से एगिर होती चलेंगी ठीक है तो आई होट कि आपको सारी बात समझ में आढ़ी कही होगी और और साब को साथ में उसे जुड़िए गका और सीजा और कि लिए नहीं समझ में आता है कि educational mode गया है ठीक है कभी-कभी आपको दिक्कत होती हुआ आप सोचते हो कि educational mode में रहकर के ही क्या हम डेट चेंज कर सकते हैं तो सारी चीजों का एक-एक का solution दूबगा ठीक है न, सारी चीज़ों का, कितने vouchers होते हैं, account क्या होता है, ठीक है, indirect expense क्या होता है, direct expense क्या होता है, इन सारी चीज़ों का solution होगा, कौन से voucher में कौन सी entry pass करी जानी चाहिए, अगर सामान खरीदा, खराब हो गया, return किया, तो कहां जाएगा, कैसे जाएगा, इन सबी चीज